नमस्कार बच्चों, welcome back. बच्चों अपन पढ़ रहे थे Dead Men's Path, और Dead Men's Path जो कि ट्वेल्थ English कंपलसरी के Panorma book chapter number seven के रूप में है, जिसके राइटर Chinua Achebe है। लास्ट वीडियो में अपन Dead Men's Path की स्टडी कर चुके हैं। आज की वीडियो के अंदर अपन Dead Men's Path के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आंसर्स करने वाले हैं। तो लास्ट वीडियोज़ अभी तक आपने वॉच नहीं की है तो पहले उन वीडियोज़ को वॉच करें, उसके बाद आज की वीडियो के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस आंसर्स है इनको अपनी नोटबुक के अंदर लिखें। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर्स करें, और चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलो सबसे पहले अपन जो क्वेश्चन करने वाले हैं उसकी वर्ड लिमिट रहेगी थर्टी टू फोर्टी। पहला जो अपना क्वेश्चन है वो इस तरह से रहेगा। हालांकि आपको चैप्टर पढ़ाते टाइम मैं इसको बता चुका हूँ, समरी में भी मैं ये सारी बातें आपको बता चुका हूँ, फिर भी अपन क्वेश्चन के माध्यम से दोबारा समझ लेते हैं। पहला जो क्वेश्चन है बच्चों वो ये है कि why was the Michael Obi given the responsibility, कि माइकल ओबी को रिस्पॉन्सिबिलिटी क्यों दी गई, जिम्मेदारी क्यों दी गई ऑफ ड्यूम सेंट्रल स्कूल, जो ड्यूम सेंट्रल स्कूल था उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी माइकल ओबी को क्यों दी गई। तो देखिए बच्चों, ड्यूम सेंट्रल स्कूल जो था वो कैसा था, एक अनप्रोग्रेसिव स्कूल था, अप्रगतिशील विद्यालय था। और माइकल ओबी कैसा था, वो जो यंग, एक युवा एंड एनर्जेटिक मैन था, ऊर्जावान व्यक्ति था। He had many wonderful ideas, और माइकल ओबी के पास बहुत सारे वंडरफुल विचार थे। सो द मिशन अथॉरिटीज, इसलिए जो धर्माधिकारी थे, अपॉइंटेड, उसने अपॉइंट किया माइकल ओबी को एज किसके रूप में, द न्यू हेडमास्टर, नए हेडमास्टर के यानी कि रूप में, यानी कि नियुक्त किया टू किसके लिए, ताकि वो क्या कर सके, टू रिफॉर्म द स्कूल, ताकि वो स्कूल को रिफॉर्म कर सके या वो क्या कर सके, प्रोग्रेसिव बना सके। अगला जो क्वेश्चन है बच्चों वो ये है कि what were the two aims, दो एम क्या थे, दो उद्देश्य क्या थे जो कि सेट बाई, सेट किए गए, बाई किसके द्वारा, माइकल ओबी के द्वारा, for the betterment of the school, कि स्कूल के सुधार के लिए दो उद्देश्य क्या थे जो माइकल ओबी द्वारा सेट किए गए, या माइकल ओबी के दो उद्देश्य क्या थे। तो देखिए बच्चों, पहला ये है कि Michael Obi had two aims, Michael Obi के दो उद्देश्य थे।
वन वॉज टू हैव, पहला तो क्या था उद्देश्य, one was to have a high standard of teaching. High standard of teaching कि टीचिंग का स्टैंडर्ड क्या हो, हाई हो, पहला उद्देश्य हुआ। द अदर वॉज टू, दूसरा यानी कि क्या था, टर्न द स्कूल कंपाउंड, कि स्कूल कंपाउंड को टर्न किया जाए इनटू किसके अंदर, ए ब्यूटीफुल पैलेस, एक सुंदर स्थान में टर्न किया जाए। मतलब पहला हाई स्टैंडर्ड ऑफ टीचिंग हो और दूसरा क्या है, स्कूल कंपाउंड को यानी कि क्या किया जाए, किस में टर्न किया जाए, यानी कि एक ब्यूटीफुल पैलेस में। और ही tried his best, Michael Obi ने अपना बेस्ट दिया टू अचीव दीज, ये दोनों प्राप्त करने के लिए। ठीक है बच्चों, अब अगला जो तीसरा और जो चौथा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है पर्सन। तो देखिए बच्चों, दोनों का आंसर है वो एक ही है, आप जिस तरह से क्वेश्चन पूछे उस हिसाब से आप जवाब दे दीजिए। तीसरा क्वेश्चन है कि what did the priest of Ani, Ani क्या है बच्चों, गांव का नाम है, कि एनी का जो पुजारी था उन्होंने टेल ओबी, माइकल ओबी को क्या कहा अबाउट द पाथ, मार्ग के बारे में, या why was the path very important, कि जो रास्ता था वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्यों था फॉर द विलेजर्स, किसके लिए, गांव वालों के लिए। ठीक है, तो ये बच्चों दोनों यानी कि क्वेश्चन है, दोनों का आंसर एक होगा, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन है ये। तो देखिए, the priest of Ani, Ani का जो पुजारी था उन्होंने टोल्ड ओबी, माइकल ओबी से कहा, दैट की क्या कहा, द पाथ वॉज देयर, कि मार्ग वहां था, बिफोर किससे पहले, he and his father were born, कि उसके और उसके पिताजी के जन्म से पहले ये मार्ग वहीं था। और साथ ही क्या बोला, the whole life of that village, कि उस गांव का यानी जो पूरा का पूरा जो जीवन है वो डिपेंडेड ऑन इट, इसी पे डिपेंडेड करता था, इसी पे निर्भर था। और साथ ही क्या कहा कि विलेजर्स डेड रिलेटिव्स, गांव वालों के जो मृत जो रिश्तेदार है वो डिपार्टेड बाय इट, वो इसी मार्ग से तो प्रस्थान करते थे। एंड देयर एंसेस्टर्स, और उनके जो पूर्वज है वो विजिटेड देम, उनके पास विजिट करते थे, बाय इट, इसी से ही। बट मोस्ट इंपॉर्टेंटली, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंटली बात क्या थी, इट वॉज द पाथ, ये वो मार्ग था ऑफ चिल्ड्रन, बच्चों का पाथ था, जिससे कमिंग टू बी बोर्न, बच्चे आते थे इस मार्ग से, टू बी बोर्न, जन्म लेने से पहले। तो देखो बच्चों, इस तरह से उनकी रिलीजियस यानी कि बिलीफ्स थी, रिलीजियस बिलीफ, बिलीफ मान्यता यही थी कि उनके जो डेड रिलेटिव्स है वो डिपार्टेड बाय इट, उस मार्ग से डिपार्ट करते थे, और उनके जो एंसेस्टर्स है वो विजिटेड देम बाय इट, वो इन्हीं से यानी कि विजिट करते थे। जब यानी वो अपने परिवार वालों से मरने के बाद मिलने आते थे तो इसी मार्ग से आते थे, वह मार्ग जो माइकल ओबी ने बंद कर दिया। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंटली बात क्या है, हंसी वाली भी बात यह है कि ये क्या था, मार्ग था ऑफ द चिल्ड्रन, बच्चों का, जिनमें यानी कि बच्चे कमिंग टू बी बॉर्न, बच्चे यानी कि आते थे जन्म लेने के लिए। मतलब क्या है, बच्चे को जन्म लेने से पहले उस मार्ग से गुजर के आना पड़ता था, उसके बाद बच्चा जन्म लेता था। अगला जो क्वेश्चन है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव, तो देखिए कि what did the diviner suggest. Diviner means क्या होता है बच्चों, ज्योतिष। ज्योतिष ने क्या सजेस्ट किया at the death of a young women, कि युवा महिला की मृत्यु के यानी कि बाद, यानी कि डिवाइनर ने क्या सजेस्ट किया। तो देखिए यानी कि एक यंग वुमेन है वो डाइज, मर जाती है ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, बच्चे को जन्म देते समय। तो वह डिवाइनर यानी कि क्या कहता है, डिवाइनर ये कहता है कि यानी कि ये बच्चे को देते जन्म देते समय इसलिए मर गई क्योंकि हमारे पूर्वजों का अपमान किया गया था फेंस बाड़बंदी के द्वारा। तो देखिए द डिवाइनर ने सुझाव दिया हेवी सेक्रीफाइसेस, भारी बलिदान का सुझाव दिया, किस लिए, टू पेसिफाई एंसेस्टर्स, पूर्वजों को शांत करने के लिए। कहने का मतलब वो मानता है कि ये महिला इसलिए मरी है ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ कि हमारे जो पूर्वज है उसका अपमान किया गया है। ही सेड that, उसने कहा कि दे वर इंसल्टेड, कि हमारे जो एंसेस्टर्स है उनका अपमान किया गया बाय द फेंस, फेंस लगा करके, बाड़बंदी के द्वारा। Now they had to be pleased, अब उन्हें प्लीज करना होगा, खुश करना होगा by opening the path again, उस मार्ग को दोबारा खोल करके। कहने का मतलब अगर मार्ग बंद रहा, माइकल ओबी ने जो मार्ग बंद कर दिया है, तो दोबारा यानी कि ऐसी मौत होगी। तो इसलिए हमें क्या चाहिए, उन्हें खुश करना होगा हमारे एंसेस्टर्स को, जिनका यानी इंसल्ट किया गया है फेंस लगा करके, बाड़बंदी द्वारा मार्ग को यानी कि बंद करके। अगला क्वेश्चन देखिए कि डिस्क्राइब द रिपोर्ट, उस रिपोर्ट का वर्णन कीजिए जो प्रीपेड की गई बाय द वाइट सुपरवाइजर, कि जो वाइट सुपरवाइजर था, गोरा जो निरीक्षक था, उसके द्वारा जो रिपोर्ट तैयार की गई उसका वर्णन कीजिए। गोरा निरीक्षक जो कि स्कूल का निरीक्षण करने के लिए आया, उसने क्या रिपोर्ट लिखी, तो लास्ट लास्ट में थी बच्चों ये, द वाइट सुपरवाइजर ने प्रीपेड की ए नेस्टी रिपोर्ट, एक जल्दबाजी में रिपोर्ट तैयार की। ही रोट, उसने लिखा लिटिल अबाउट, थोड़ा सा लिखा किसके बारे में, द रूइंड स्टेट, जो खंडर जो हालात थी स्कूल बिल्डिंग की, उसके बारे में थोड़ा सा ही लिखा उन्होंने। बट मोर अबाउट, लेकिन उसने ज़्यादा किसके बारे में लिखा, the tribal war situation. Tribal war situation मतलब जनजातीय युद्ध की हालात के बारे में लिखा, जो कि बिटवीन किसके बीच था, ये स्कूल एंड विलेज के बीच था। मतलब उन्होंने जो खंडर जो हालात थी स्कूल की उनके बारे में तो उन्होंने थोड़ा लिखा, लेकिन उन्होंने ज़्यादा किसके बारे में लिखा कि ट्राइबल वॉर सिचुएशन हो चुका है, जनजातीय युद्ध की स्थिति बन चुकी है, किसके बीच, गांव वाले और स्कूल के बीच। और ड्यू टू, और वह किसके कारण, मिसगाइडेड जील ऑफ, यानी कि अनियंत्रित जोश, किसका अनियंत्रित जोश, जो कि Michael Obi the new headmaster, उसके यानी कि मिसगाइडेड जील के कारण, अनियंत्रित जोश के कारण यानी कि क्या डेवलप हो चुकी है, ट्राइबल वॉर की जो हालात है वो डेवलप हो चुकी है, ये उन्होंने लिखा। अगला क्वेश्चन नंबर सात देखिए, छोटे क्वेश्चन ये बच्चों, ये पहले लास्ट में अपन बड़े करेंगे। तो how were Michael Obi's hopes fulfilled, ये शुरुआत में है बच्चों कि माइकल ओबी की उम्मीदें जो थी वो कैसे फुलफिल हुई। तो देखिए माइकल ओबी जो कि एक यंग और एजुकेटेड मैन था, ही हैड होप्ड, उसकी उम्मीदें थी टू इम्प्लीमेंट, कि वो इम्प्लीमेंट करे हिज वंडरफुल आइडियाज, कि अपने वंडरफुल आइडियाज को वो क्रियान्वित करे। उसके लिए उन्हें क्या चाहिए थी, एक पोजीशन चाहिए थी, और वह पोजीशन उसे मिल जाती है तो उसकी होप्स जो थी वर फुलफिल्ड, वो फुलफिल हो गई। कब? व्हेन ही वॉज अपॉइंटेड, जब उसको अपॉइंट किया गया किसके रूप में, यानी कि headmaster of Doom Central School, यानी कि when he was appointed as headmaster of Doom Central School के बारे में का जैसे ही उसे अपॉइंट किया गया तो उसकी जो माइकल ओबीज की जो होप्स थी वो फुलफिल हो गई। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन कि how was the Michael Obi different, Michael Obi कैसे डिफरेंट था from other teachers the school, कि स्कूल के जो अदर टीचर्स थे उनसे डिफरेंट कैसे था। तो इसका आप लिख सकते हो, और भी यानी इसके अलग से जो अलग और भी जवाब हो सकते हैं, इसके एक से ज़्यादा हो सकते हैं। तो देखिए Michael Obi was different, Michael Obi क्या था, डिफरेंट था फ्रॉम किससे, अदर टीचर्स से स्कूल में थे, बिकॉज क्योंकि माइकल ओबी कैसा था, ही वॉज बेटर एजुकेटेड, ज़्यादा एज, अच्छा एजुकेटेड था, एंड वेल वर्स्ड, और वेल वर्स्ड था, निपुण था किसमें, मॉडर्न एंड प्रोग्रेसिव जो वेज थे, यानी कि मॉडर्न आधुनिक और जो प्रगतिशील जो यानी वेज जो है उनमें यानी वह क्या था, वेल वर्स्ड निपुण था, देन अदर टीचर्स, अन्य टीचर्स। ठीक है, तो इस तरह से अपन लिख सकते हैं। अगला देखिए कि वो वॉज नैन्सी, नैन्सी कौन थी, and what did she think, और उसने क्या सोचा to make the school compound, school compound को बनाने का। तो नैन्सी जो कि बच्चों आप जानते हो वॉज द यंग वाइफ, युवा पत्नी थी ऑफ मिस्टर ओबी की, माइकल ओबी की। उसने स्कूल के बारे में क्या सोचा ये आपको पता है। शी थॉट दैट, उन्होंने सोचा कि they would do their level best, कि वे दोनों मिलकर के डू करेंगे देयर लेवल बेस्ट, अपने लेवल पे बेस्ट करेंगे, for the betterment of the school, school के बेटरमेंट के लिए। ठीक है, वो क्या ख्वाब था उसका कि they would have such a beautiful garden, कि उनके पास क्या होगा, एक शानदार सा गार्डन होगा, and everything would be then, और तब क्या होगा, सब कुछ मॉडर्न होगा और डिलाइटफुल होगा, आनंददायी होगा। मतलब क्या है, उनका ख्वाब या वो यही सोचती थी नैन्सी कि उनके पास क्या हो, they would have such a beautiful garden, कि उनके पास क्या हो, एक शानदार सा गार्डन हो, और एवरीथिंग वुड बी देन, और सब कुछ उसके बाद क्या हो, मॉडर्न हो और डिलाइटफुल हो, ऐसा नैन्सी ने सोचा था। अब अगला देखिए, तो जैसा वो सोचा था कि स्कूल परिसर को यानी कि टर्न किया जाए इनटू ब्यूटीफुल पैलेस के अंदर, वो हुआ भी। तो देखिए डिस्क्राइब कि क्या है, डिस्क्राइब कीजिए the careful tended school compound, कि जो सावधानी पूर्वक जिनका यानी कि देखभाल किया गया स्कूल कंपाउंड का, उसका वर्णन कीजिए। तो देखिए इसका आंसर कि नैन्सी ड्रीम ऑफ, नैन्सी का सपना था of making the school compound, कि स्कूल कंपाउंड को क्या बनाया जाए, एक गुड गार्डन, एक अच्छे गार्डन में बनाया जाए, या स्कूल कंपाउंड को टर्न किया जाए किसके अंदर, इनटू ए ब्यूटीफुल पैलेस के अंदर। तो प्रश्न अपना ये है कि यानी कि वर्णन करना है जो केयरफुली जो टेंडेड किया गया, सावधानी पूर्वक जो देखभाल की गई स्कूल कैंपस की, स्कूल कंपाउंड की, उसका वर्णन करना है। तो नैन्सी का ख्वाब था मेकिंग द स्कूल कंपाउंड, कि स्कूल कंपाउंड को एक ब्यूटीफुल यानी कि गार्डन में यानी कि कन्वर्ट करना था। तो देर वर ब्यूटीफुल हिबिस्कस, तो अब देखिए अब क्या थी, उनकी देखभाल के कारण ही सुंदर हिबिस्कस थे। मतलब क्या है, सुंदर हिबिस्कस को यानी कि क्या बोल सकते हैं, गुड़हल के यानी कि, ए, गुड़हल जिसको यानी कि फ्लावर्स का है ये, गुड़हल के यानी कि पौधे थे। एंड एलमंडाज, एलमंडाज जिसको यानी कि पीले फ्लावर्स वाला ये पौधा होता है, पीली घंटी बोला जाता है इसको। तो क्या है कि हिबिस्कस और एलमंडाज के यानी कि क्या थी, हेजेज थी विद ब्रिलियंट, किसके साथ, शानदार रेड एंड येलो फ्लावर्स के साथ। इट मार्क आउट, और ये कैसे निकले, द केयरफुली टेंडेड, सावधानी पूर्वक जो देखभाल जो की गई थी स्कूल कंपाउंड की, उसके द्वारा। दोबारा देख लीजिए बच्चों, इसमें थोड़ा सा टाइम लग गया अपन को, यहाँ पे केयरफुल की जगह केयरफुली कर देना। तो क्या है, वर्णन कीजिए केयरफुली टेंडेड स्कूल कंपाउंड की, स्कूल कंपाउंड का जो सावधानी पूर्वक यानी देखभाल की गई उसका वर्णन कीजिए। तो नैन्सी का जो ड्रीम था वो क्या था, स्कूल कंपाउंड को एक गुड गार्डन बनाना। तो इस अब वहाँ पे क्या थी, देर वर ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल हिबिस्कस, सुंदर हिबिस्कस के यानी कि पौधे थे, और एलमंडाज हेजेस थी, एलमंडाज की झाड़ियाँ थी, जो कि हिबिस्कस के यानी कि कैसे यानी कि होते हैं, रेड कलर के यानी कि फ्लावर, फ्लावर्स निकलते हैं और एलमंडाज के येलो कलर के। और ये क्या थे, ब्रिलियंट रेड और येलो यानी कि फ्लावर्स के अंदर थे। ये मार्क आउट कैसे मार्क आउट हुआ, केयरफुली टेंडेड के कारण हुआ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि why was Michael Obi scandalised, कि माइकल ओबी स्कैंडलाइज क्यों हुआ, निराश क्यों हुआ, to see an old women, एक वृद्ध महिला को देख करके। या what did Mister Obi notice one evening, कि एक इवनिंग को ओबी ने, माइकल ओबी ने क्या नोटिस किया। तो देखिए कि वन इवनिंग, एक शाम को, व्हेन माइकल ओबी क्या कर रहा था, वॉज एडमायरिंग हिज वर्क, अपने कार्य की प्रशंसा कर रहा था, तो ही वॉज स्कैंडलाइज्ड, वह निराश हो गया। टू सी, देख करके, किसको देख करके, यहाँ एंड लिखा गया है बच्चों, एन कर लेना, to see an old women, एक वृद्ध महिला को यानी कि देख करके वह क्या हुआ, स्कैंडलाइज हुआ, निराश हुआ। फ्रॉम द विलेज, जो कि वृद्ध महिला कहाँ से थी, गांव से थी, जो कि हबल राइट, लड़खड़ाते हुए यानी कि वो चल रही थी, राइट अक्रॉस द कंपाउंड, यानी लड़खड़ाते हुए उस कंपाउंड को यानी कि पार कर रही थी। किस में से होते हुए जा रही थी, to a marigold flower bed, कि मेरी जो गोल्ड फ्लावर की जो क्यारियाँ थी और झाड़ियाँ थी उसके बीच से यानी कि वह क्या कर रही थी, लड़खड़ाते हुए यानी कि जा रही थी। ये देख करके यानी कि उसे बुरा लगा। तो एक शाम को जब माइकल ओबी क्या कर रहा था, एडमायर कर रहा था अपने वर्क की, तो ही वो स्कैंडलाइज, वो स्कैंडलाइज हुआ। टू सी, किसको यानी देख करके, एन ओल्ड वुमेन को देख करके, एंड की जगह एन कर लेना। और ओल्ड वुमेन जो कि कहाँ थी, विलेज से थी, और वह क्या कर रही थी, हबल राइट अक्रॉस, लड़खड़ाते हुए पार कर रही थी कंपाउंड को। और कंपाउंड मतलब जो स्कूल परिसर था उसको, और कंपाउंड में क्या थी, जो मेरीगोल्ड गोल्ड के जो फ्लावर की जो क्यारियां थी और हेजेस जो झाड़ियां थी उनके बीच से यानी कि वह जा रही थी। तो ये देख करके उसे बुरा लगा। अगला क्वेश्चन है कि व्हाट हैपेंड, क्या घटित हुआ व्हेन द स्कूल टीचर्स, जब स्कूल टीचर्स ने अटेम्प्टेड, कोशिश किया टू क्लोज पाथ, मार्ग को बंद कराने का। तो क्या घटित हुआ, ए फ्यू ईयर्स एगो, कुछ समय पहले, कुछ साल पहले, when the school teachers attempted, जब स्कूल टीचर्स ने कोशिश किया टू क्लोज पाथ, मार्ग को बंद करने का, तो क्या हुआ, देर वॉज, तब क्या हुआ, then a big row, row मतलब झगड़ा हुआ, बिटवीन किसके बीच, द स्कूल टीचर्स के बीच एंड द विलेजर्स के बीच। अगला क्वेश्चन है how did the new headmaster close the path, new headmaster ने उस मार्ग को कैसे बंद किया। तो देखिए the new headmaster closed the path, उस मार्ग को बंद किया जो कि गोइंग अक्रॉस द स्कूल, जो कि स्कूल को यानी कि पार करते हुए जाता था, स्कूल के अंदर से हुए जाता था, उस मार्ग को न्यू हेडमास्टर ने बंद कर दिया। कैसे, he made heavy stick planted, उसने क्या किया, हेवी जो स्टिक जो थी, भारी जो लकड़ियां थी उसको प्लांट कर दिया गया, रोप दी, क्लोजली एकदम किसके निकट, अक्रॉस द पाथ, यानी कि जहां से मार्ग को पार किया जाता है वहां पे उन्होंने मार्ग को क्या कर दिया, हेवी स्टिक यानी प्लांट कर दी।
और स्ट्रेंथन्ड विद बार्बेड वायर, और उसको मजबूती दे दी, जो यानी जो लोहे के जो तार थे, कंटीले जो तार थे, बारबेड वायर मतलब कंटीले तार से उसे मजबूती दे दी। मतलब उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो वह मार्ग जो कि going across the school, school के अंदर से यानी कि जाता था, उसको यानी कि उन्होंने क्या किया, he made heavy stick planted, भारी यानी स्टिक प्लांट कर दी वहां पे जहां पर यानी कि मार्ग को क्रॉस किया जाता था। और स्ट्रेंथन, और स्टिक जो रोपी थी उसको मजबूती दे दी किससे, बारबेड वायर, कंटीले तार से। इन दिस वे, इस तरीके से पाथ को क्या किया गया, क्लोज किया गया। ठीक है, अगला प्रश्न कि what was the purpose of the school according to Michael Obi. Michael Obi के अनुसार स्कूल का क्या उद्देश्य था? तो देखिए the purpose of the school, school का जो उद्देश्य था वो क्या था, वॉज टू एरेडिकेट, एरेडिकेट करना, जड़ से खत्म करना, द फॉल्स बिलीफ्स, झूठी जो मान्यता है उनको, from the minds of school children, कि स्कूल चिल्ड्रन के माइंड से जो फॉल्स बिलीफ्स है उनको ख़त्म करना। और उनकी ड्यूटी क्या थी, टीच, सिखाना चिल्ड्रन को, टू लाफ यानी कि हंसना सिखाना बेसलेस आइडियाज़ पे। ये जो बेसलेस यानी विचार है कि डेड मैन को किसकी ज़रूरत पड़ती है, मार्ग की ज़रूरत पड़ती है, ऐसे विचारों पे उनके बच्चों को हंसना सिखाना, ये क्या था, ये उनका यानी कि ड्यूटी थी। ठीक है, अब अगला देखिए कि व्हाट हैपेंड, क्या घटित हुआ आफ्टर टू डेज, दो दिन बाद वो प्रीस्ट विजिट, पुजारी के विजिट करने के बाद टू द स्कूल, स्कूल में। तो a young women was died, एक युवा महिला मर गई, इन द विलेज, गांव में, इन चाइल्ड बर्थ या ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, बच्चे को जन्म देते समय। कब, यानी कि पुजारी के स्कूल के यानी कि विजिट करने के दो दिन बाद। अब अगला क्या है कि draw a character sketch of the priest Annie, Annie का करेक्टर स्केच यानी लिखिए। तो द प्रीस्ट ऑफ एनी मतलब एनी गांव का जो पुजारी था वो एन ऑर्थोडॉक्स डॉक्स, रूढ़िवादी वृद्ध व्यक्ति था, एंड वॉक्ड, वह चलता था, विद ए स्लाइट स्टूप, थोड़ा झुक करके चलता था। ही बिलीव्ड, वह किस में बिलीव करता था, कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस, यानी कि परंपरा और रीति रिवाज में केवल विश्वास करता था। ही बिलीव्ड दैट, वह विश्वास करता था, उनकी मान्यता थी कि the dead man path must not be changed, कि डेड मैन पाथ को चेंज नहीं किया जाना चाहिए या क्लोज्ड नहीं किया जाना चाहिए, चेंज की जगह क्लोज ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है बच्चों, अब अगला देखिए कि what change did Michael Obi see, Michael Obi ने क्या परिवर्तन यानी कि लिया, देखा, व्हेन ही वोक अप, जब वह उठा, फॉलोइंग मॉर्निंग, कि अगली सुबह माइकल ओबी जैसे उठा तो उसने क्या परिवर्तन देखा।
तो देखिए Michael Obi woke up, Michael Obi जैसे ही उठा फॉलोइंग मॉर्निंग, अगली सुबह को, तो ही सा उन्होंने देखा रुइंस, खंडर देखा, ऑफ हिज वर्क्स, अपने कार्य का खंडर देखा, in the school campus, school campus में। और साथ ही क्या देखा, द ब्यूटीफुल हेजेज, सुंदर सुंदर जो झाड़ियाँ थी उसको वर टोन ऑफ, उसे उखाड़ दिया गया था। The flowers were trampled, flowers को कुचल दिया गया था। And one of the school buildings pull down, और एक स्कूल बिल्डिंग को यानी कि क्या कर दी गई थी, गिरा दिया गया था। तो ये अगली मॉर्निंग को उन्होंने यानी कि पाया, उसके मिसगाइडेड जील का ये रिजल्ट निकला। तो बच्चों अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। तो इस तरह से बच्चों अपने ये जो छोटे जो क्वेश्चन है थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स के वो कंप्लीट हुए। अब अपन करेंगे वन ट्वेंटी फाइव वर्ड्स में बड़े क्वेश्चन। थोड़ा जल्दी मैं आपको बता देता हूं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना जाए। तो पहला क्वेश्चन है डिस्क्राइब द कंडीशन, कंडीशन का वर्णन कीजिए डूम सेंट्रल स्कूल का बिफोर के पहले and after Michael Obi, Michael Obi के बाद की और माइकल ओबी से पहले की स्कूल का वर्णन कीजिए। तो देखिए डूम सेंट्रल स्कूल जो कि हमेशा अनप्रोग्रेसिव था, it was backward in every sense of word, word के एवरी सेंस में ये क्या था, पिछड़ा हुआ था। सो माइकल ओबी, इसलिए माइकल ओबी को अपॉइंट किया गया किसके रूप में, हेडमास्टर के रूप में ऑफ स्कूल, ताकि वो उसको क्या कर सके, टू रिफॉर्म कर सके, उसमें यानी क्या कर सके, उसमें सुधार कर सके। तो Michael Obi and his wife, Michael Obi और उसकी वाइफ जो थी उन्होंने पुट यानी लगा दिया, यानी कि देर वो लाइफ। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, यानी कि यहाँ पे देर आ जाएगा, हिज की जो है उन्होंने अपना पूरा जीवन लगा दिया to change the school, school को बदलने में या ट्रांसफॉर्म करने में। तो माइकल ओबी के दो उद्देश्य थे, एक तो हाई स्टैंडर्ड ऑफ टीचिंग और दूसरा टर्निंग द स्कूल कंपाउंड को ब्यूटीफुल पैलेस में टर्न करना। तो दे वर आल्सो सक्सेसफुल, और वे सफल भी हुए इन अचीविंग दीज एम्स, यानी इन एम्स को प्राप्त करने में। तो ये देखिए, अब देखिए बट देन, लेकिन बाद में क्या होता है, दे टुक पहले से कॉन्फ्लिक्ट, बाद में एक द्वंद्व हो जाता है, धर्म संकट आ जाता है बिटवीन किसके बीच, ओबी और विलेजर्स के बीच, अबाउट पाथ, किसके बारे में, मार्ग के बारे में। बाद में क्या होता है, उन्होंने जैसा चाहा वैसा हुआ, लेकिन बाद में कॉन्फ्लिक्ट में फंस जाते हैं गांव वाले और माइकल ओबी, वो भी किसके कारण, पाथ के कारण। The path went across the school compound, path जो कि यानी कि स्कूल कंपाउंड में से होते हुए गुजरता था। तो इट डिड नॉट प्लीज, ये पसंद नहीं किया मिस्टर ओबी को, यानी कि जो स्कूल के अंदर से मार्ग जाता था जो कि विलेज श्राइन को ब्रियल पैलेस से जोड़ता था, ये उसको माइकल ओबी को अच्छा नहीं लगा। सो माइकल ओबी ने क्या किया, क्लोज्ड इट, इसे बंद कर दिया। फॉर द विलेजर्स, और गांव वालों के लिए पाथ क्या था, हेड ए रिलीजियस इंपॉर्टेंस, एक धार्मिक महत्व रखता था। But Obi believed in modern ideas, लेकिन ओबी जो था वो मॉडर्न आइडिया में विश्वास करता था। और विलेजर्स वर ट्रेडिशनल, गांव वाले कैसे थे, यानी कि पुराने ख्यालात के थे, रूढ़िवादी थे, अंधविश्वासी थे। उन्होंने रिक्वेस्ट की उससे कि रीओपन किया जाए पाथ को, बट उन्होंने वह माइकल ओबी एग्री नहीं हुआ। तो एक दिन द विलेजर्स ने क्या किया, रूइंड द गार्डन्स, गार्डन को रूइन कर दिया, बर्बाद कर दिया, और साथ में क्या कर दिया, demolished one of the school building, उनकी एक स्कूल बिल्डिंग को भी गिरा दिया। तो इस प्रकार से Michael's Obi's modern views and rigid attitude, इस तरह से माइकल ओबी का जो आधुनिक विचार और उसका जो सख्त जो एटीट्यूड था वो लेड हिम, उसे ले गया किसकी ओर, to the ruin of the school, school की बर्बादी की ओर ले गया। तो बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कर लेना, समझ आ गया होगा। वैसे छोटे क्वेश्चन इससे रिलेटेड अपन कर चुके हैं, तो वैसे ही आपकी क्वेश्चन तैयार हो गया होगा। अब अगला देखिए, हालांकि draw a character sketch of Obi, ये लास्ट ईयर बच्चों माइकल ओबी का करेक्टर स्केच आया हुआ है, लेकिन हो सकता है दोबारा आ जाए क्योंकि अब की बार ये नहीं आया है। तो देखिए माइकल ओबी का यानी करेक्टर स्केच क्या है, आप आसानी से कर सकते हो। माइकल ओबी जो कि यंग था, एनर्जेटिक स्कूल टीचर था, he was twenty six years old, छब्बीस साल का था, बट लुक्ड अबाउट थर्टी, लेकिन वह कितना दिखता था, तीस जितना दिखता था। उसके पास वंडरफुल आइडियाज़ थे, मॉडर्न विचार थे और साउंड सेकेंडरी एजुकेशन थी, जिसके कारण विच मेड हिम डिफरेंट, जिसके कारण उसे डिफरेंट बना दिया ऑल अदर्स सबसे। तो ये बच्चों छोटा क्वेश्चन भी आया था। और he had good official record, और उसे यानी कि एक अच्छा उसी ऑफिशियल रिकॉर्ड भी था। उसे अपॉइंट किया गया new headmaster of Dum Central School के रूप में, बाई किसके द्वारा, मिशन अथॉरिटीज़ के द्वारा, ताकि वो ट्रांसफॉर्म कर सके स्कूल को। और स्कूल जो कि अनप्रोग्रेसिव था, he had many wonderful ideas, बहुत सारे वंडरफुल विचार थे उनके माइंड में उसे चेंज करने का। सो ही एक्सेप्टेड, इसलिए उन्होंने स्वीकार कर लिया उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को विद ग्रेट एक्साइटमेंट के साथ। और ही वांटेड, वह चाहता था पुट his ideas, अपने आइडियाज़ को यानी कि इनटू प्रैक्टिस, व्यवहार में यानी कि लाना चाहता था। सो ही सेट his goals, इसलिए वह अपना गोल निर्धारित करता है। और वर्कड हार्ड, और कठिन मेहनत की उसने, अचीव्ड देम, उसे प्राप्त करने की। He actually change the school, और वह एक्चुअल में यानी उन्होंने स्कूल को बदल दिया एक सुंदर स्थान में। And also maintain a high standard of teaching, और साथ में यानी कि हाई स्टैंडर्ड ऑफ टीचिंग भी उन्होंने मेंटेन किया।
He was also outspoken, इसके साथ ही वह स्पष्टवादी था। ही कंडेमनेड, वह निंदा करता था। The ways of old fashion school teachers, जो ओल्ड फैशन स्कूल टीचर्स थे उनकी निंदा भी यानी वह करता था। He had no belief in tradition, और वह जो रीति रिवाज परंपराएं है उसमें बिलीफ नहीं करता था, और जो सुपरस्टिशनस है, अंधविश्वास है, उसमें विश्वास नहीं करता था। ही डिड नॉट सबमिट, वह अपने आप को समर्पण नहीं किया। बिफोर किसके सामने, द लेस एजुकेटेड जो पीपल थे, एजुकेटेड करना है, कम शिक्षित जो लोग थे उनके सामने अपने आप को समर्पण नहीं किया। He was fully confident, fully confident था कि he was going something right, कि वह जो भी कर रहा है वो क्या कर रहा था, कुछ सही कर रहा था। तो ये दो क्वेश्चन बच्चों आप ये कर लेना। अब दो क्वेश्चन और है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जो अब की बार के लिए अगर आता है तो ये क्वेश्चन आने की संभावना है कि डिस्कस कीजिए the appropriateness of the title Dead Men's Path, कि डेड मैन पाथ जो टाइटल है इसकी अप्रोप्रिएटनेस कि कहाँ तक उपयुक्त है, कहाँ तक सूटेबल है, इसके बारे में यानी कि चर्चा कीजिए। इस तरह के यानी कि क्वेश्चन बच्चों आ सकता है। तो इसमें अपन को यही बताना है कि पूरा जो चैप्टर है वो डेड मैन्स पाथ के चारों तरफ ही घूमता है। अगर डेड मैन्स पाथ को निकाल दिया जाए तो इस चैप्टर में कुछ नहीं बचेगा। तो इसलिए अपन कह सकते हैं कि ये चैप्टर है वो का टाइटल है वो एकदम से क्या है, सूटेबल है। तो देखिए कि डिस्कस कीजिए अप्रोप्रिएटनेस, यानी जो उपयुक्तता है टाइटल की डेड ने, डेड मैन्स पाथ उस पर। तो देखिए किस तरह से लिखोगे, इस तरह के क्वेश्चन अगर कोई भी आ जाए तो आप शुरुआत कीजिए जैसे all the incidents of the story, की कहानी की जितनी भी घटनाएं हैं वो मूव अराउंड द पाथ, किसके चारों ओर घूमती है, मार्ग के चारों ओर घूमती है। मतलब डेड मैन्स पाथ को इस चैप्टर से ये निकाल लिया जाए तो इस चैप्टर में कुछ नहीं बचने वाला है। When Michael comes to know, जब माइकल ओबी है वो ये जानता है about the dead man's path के बारे में जानता है, तो ही क्लोजेज, वह बंद कर देता है उस पाथ को, और जिसके कारण क्या होता है, देर वॉज ए क्लेश, एक क्लेश हो जाता है, झगड़ा हो गया बिटवीन किसके बीच, स्कूल और विलेजर्स के बीच, ड्यू टू द पाथ, किसके कारण, उस मार्ग के कारण जो उन्होंने माइकल ओबी ने बंद कर दिया। तो according to the village priest, गांव वाले पुजारी, पुजारी के यानी के अनुसार पाथ का यूज किया जाता है बाई उनके देयर डेड एंसेस्टर्स, उनके जो मृत जो पूर्वज हैं उनके द्वारा। वो कम टू द विलेज, वो गांव में आते हैं, इन ऑर्डर टू, किस लिए आते हैं, टू सी देयर रिलेटिव्स, अपने रिश्तेदारों से मिलने के लिए। और साथ ही वो क्या बताता है, it was the path that, ये मार्ग था वहाँ पे, was there before the teacher was born, teacher के जन्म से पहले, and the before his father was born, यहाँ तक उसके पिता के जन्म से पहले ही वह पाथ वहाँ पे था। और द पाथ बीइंग, और जो पाथ जो है वो being the focal point of the story, यानी फोकल मतलब मेन, मुख्य। ये जो मार्ग है वो स्टोरी का मेन पॉइंट यानी कि अपीरेंटली सीम्स, स्पष्ट रूप से प्रतीत होता है, जो कि एक सूटेबल टाइटल है। कहने का मतलब ये पाथ जो है ये क्या है, मेन पॉइंट प्रतीत होता है स्टोरी में, जो कि Dead Men's Path क्या है, एकदम सूटेबल टाइटल है। मोरेवर इसके अतिरिक्त द फ्रेज, ये जो वाक्यांश है dead man's path seems to be suggestive, कैसा प्रतीत होता है, suggestive of customs and traditions, रीति रिवाज और परंपराओं को यानी कि सजेस्टिव यह प्रतीत हो, प्रतीत होता है। तो इस कारण से the title dead man's path है वो सीम्स क्वाइट अप्रोप्रिएट, एकदम से अप्रोप्रिएट, एकदम उपयुक्त यानी प्रतीत होता है। तो इस तरह का प्रश्न बच्चों और भी आ सकता है एग्जाम में, पूरी पूरी इस तरह की क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी इस चैप्टर से। एक तो यानी कि इस चैप्टर से करेक्टर स्केच की आने की संभावना रहेगी और ऑप्शन में इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, तो इस तरह का कोई आए तो आप इस तरह से नरेट करोगे इसको अच्छी तरह से समझ करके। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है इस चैप्टर का ये। अगला लास्ट क्वेश्चन है कि what heavy sacrifices were prescribed to pacify ancestors, कि क्या भारी बलिदान की निर्धारित किया गया टू पेसिफाई एंसेस्टर्स, कि पूर्वजों को शांत करने के लिए भारी बलिदान कौन सा था जिसका निर्धारण किया गया डिवाइनर के द्वारा। या प्रश्न ये आ जाए why were the school building and hedges ruined, कि स्कूल बिल्डिंग को और जो झाड़ियाँ जो थी, फ्लावर्स के जो पौधे थे, उनको क्यों र्यून किया गया, बर्बाद किया गया, खंडर किया गया, ट्रेमलेट किया गया। तो लास्ट क्वेश्चन है बच्चों ये किस तरह से लिखोगे कि इन एवरी एज, प्रत्येक एज में we find two classes of people, दो प्रकार के लोग, दो क्लास के लोग पाते हैं। हर एज में हम दो तरह के लोग पाते हैं। एट हेयर, यहाँ पे माइकल ओबी जो कि क्या है, ये स्कूल हेडमास्टर है, ही हैड नो बिलीफ, उसकी कोई मान्यता नहीं है, जो ट्रेडिशंस है, सुपरस्टिशनस है, यानी कि जो परंपराएं अंधविश्वास है, उसका उसमें बिल्कुल भी विश्वास नहीं है। ही क्लोज्ड द पाथ, उसने मार्ग को बंद कर दिया, that passed across the school compound, मार्ग जो कि स्कूल कंपाउंड के अंदर से होते हुए गुजरता था। द विलेज प्रीस्ट ने सजेस्टेड किया रीओपनिंग द पाथ, पाथ को दोबारा रीओपन करने का, खोलने का, बट माइकल ओबी ने रिफ्यूज्ड कर दिया टू डू सो, ये करने को, मार्ग खोलने के लिए सहमत नहीं हुआ। तो according to Michael, Michael Obi के अनुसार इट वॉज बेसलेस आइडिया, ये क्या था, बेसलेस, बिना आधार वाला विचार था। And the whole purpose of the school, और वह क्या मानता है कि उसकी स्कूल का जो पूरा जो उद्देश्य था वो क्या था, वॉज टू एरेडिकेट, समूल जड़ से खत्म करना था, जस्ट सच बिलीफ्स, इस तरह की मान्यताओं का। ये जो मान्यता है कि डेड मैन यानी कि उनको किसकी जरूरत पड़ती है, मार्ग की जरूरत पड़ती है, इस तरह की जो फॉल्स जो बिलीफ्स है उनको एरेडिकेट करना ही स्कूल का उद्देश्य था। और ही डिड नॉट अलाउ, और उन्होंने अनुमति नहीं दी the reopening of the path, path को रीओपन करने का। और थ्री डेज लेटर, ए यंग वुमेन, ये बच्चों थोड़ा सा आप देख लेना, थ्री था या टू डेज था, थोड़ा सा उसमें आप कंफ्यूज कंफ्यूज है कि तीन दिन बाद एक युवा महिला मर गई इन द विलेज, विलेज में ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ या इन चाइल्ड बर्थ, बच्चे को जन्म देते समय। ए डिवाइनर ने कंसल्ट किया और उन्होंने प्रिस्क्राइब किया हेवी सेक्रीफाइसेस की, भारी बलिदान की, टू पेसिफाई एंसेस्टर्स की पूर्वजों की आत्मा को शांति के लिए, जिसकी इंसल्ट की गई थी बाय द फेंस, बाड़बंदी के द्वारा। तो अगले दिन ब्यूटीफुल जो हेजेस थे उसको टॉर्न अप, उखाड़ दिया गया right around the school, school के चारों तरफ से। फ्लावर्स जो थे उसको ट्रेमलेड, कुचल दिया गया, कुचल करके टू डेथ कर दी गई उसे। And one of the school buildings तो जो थी वॉज पुल डाउन, और स्कूल की एक बिल्डिंग को भी क्या कर दी गई, पुल डाउन मतलब गिरा दी गई। तो बच्चों इस तरह से अपना ये जो चैप्टर है Dead Men's Path, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हुए। हालांकि वीडियोज़ है वो थोड़ी यानी कि लंबी चली गई है, लेकिन आप आराम से इसको कर लीजिए और साथ में यानी कि लर्न भी कर लीजिए। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.